Hello learners, welcome back to my YouTube channel. And इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ लेक्चर 84 जो मैंने MCQs की सीरीज स्टार्ट की है UGC NET Commerce के लर्नर्स के लिए। और जो 1 टू लेक्चर 83 है उनकी जो वीडियोस हैं उनकी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है, आप वहां क्लिक करके देख सकते हो। ओके, और जो UGC NET Commerce का आपका सिलेबस है, एज यू ऑल नो कि इसमें 10 यूनिट्स हैं। सो मैंने टॉपिक्स की भी डिटेल डिस्कशन स्टार्ट की हुई है। तो आपकी जो यूनिट्स हैं, जैसे कि आपकी एक यूनिट है Business Management and HRM, एक यूनिट है Legal Aspects of Business, इनके टॉपिक मैं स्टार्ट कर चुकी हूँ। तो उनकी जो वीडियोस डिस्कस हो चुकी हैं उनकी प्लेलिस्ट का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है। तो आप लोगों को टॉपिक्स का डिटेल में भी पता होना चाहिए, क्योंकि आप लोगों के नेट कॉमर्स में जो है डिटेल और डीप आपकी नॉलेज चेक की जाती है, तो आप लोगों ने वो भी ज़रूर देखनी है। ओके, सो हम स्टार्ट करते हैं लेक्चर 84 को। फर्स्ट है question, which of these are readily accepted distinguishing characteristics of the services that create unique strategic challenges. आपको बताना है इसमें से सर्विसेज की ऐसी कौन सी डिस्टिंग्विशिंग मतलब डिफरेंट फीचर्स हैं जो कि यूनिक स्ट्रैटेजिक चैलेंजेस को क्रिएट करते हैं। तो आपको इनमें से चूज करना है। सो फर्स्ट है देखिए इनफ्लेक्सिबिलिटी। तो आप लोगों को पता है सर्विसेज में तो फ्लेक्सिबिलिटी होती है, इनफ्लेक्सिबल थोड़े ना होती है सर्विसेज, यानी कि चेंजेस ला सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, उनमें अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग भी हम लोग सर्विसेज लेते हैं। सो इनफ्लेक्सिबिलिटी हम नहीं कह सकते, तो ये कैंसिल। पेरिशेबिलिटी, अब देखिए यहाँ पे पेरिशेबिलिटी होती है, ख़राब हो जाती, इसका मतलब देखिए आपने डॉक्टर की अपॉइंटमेंट ली है आज की, ठीक है, अगर आज आप नहीं गए तो वो तो सर्विस पेरिशेबल हो गई ना, अब दोबारा से आपको अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी। ये थोड़े ना कि आपकी सर्विस को स्टोर कर लिया जाएगा, हम सर्विसेज को स्टोर नहीं कर सकते। इनसेपरेबिलिटी यानी कि जो सर्विस है और सर्विस प्रोवाइडर है उनको हम अलग-अलग नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल अगर आपने होटल में रूम बुक करवाया है तो आप ऐसा नहीं कर सकते होटल और उसका रूम आप अलग-अलग सर्विस ले रहे हो, ऐसा नहीं होता। इंटेंजिबिलिटी, बिल्कुल इंटेंजिबल, इंटेंजिबल होती है सर्विसेज, यू कांट टच, आप उसको सर्विसेज को टच नहीं कर सकते हैं ना, होता है ना ऐसा। तो पेरिशेबिलिटी होती है, इनसेपरेबिलिटी होती है, इंटेंजिबिलिटी होती है, बी सी डी तीनों होती हैं। अब हम बात करते हैं इंस्क्रूटेबिलिटी की। तो देखो इसका मीनिंग क्या होता है इंस्क्रूटेबिलिटी का मतलब जो कि डिफ़िकल्ट टू इंटरप्रेट, यानी कि एक टाइप का सीक्रेट, ऐसा कुछ भी नहीं होता है इसमें सर्विसेज की करेक्टरिस्टिक में। सो ई हमारा कैंसिल हो जाता है, तो बी सी एंड डी, तो बी सी एंड डी हमारा आंसर आएगा।
तो ये वाला आपका बनेगा फर्स्ट वाला। ओके, तो आपके जो सर्विस के फीचर्स हैं ना, that are very very important, और इससे रिलेटेड आप लोगों के UGC NET COMMERCE में पूछा जाता है। सो आपको इनके एग्जाम्पल्स, कई बार आपको एक एग्जाम्पल दे देंगे पर्टिकुलर और आपको बताना होगा कि ये सर्विस के कौन से फीचर से रिलेटेड है, तो आप लोगों को नॉलेज होना चाहिए। Okay, in respect of interest on loan taken for higher education come under which section. जैसा कि आप लोगों को पता है कि डिडक्शंस आपके इनकम टैक्स में जैसे हम लोग पढ़ते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको पता होना चाहिए कौन सी डिडक्शन का जो है कौन सा टाइप है, यानी कि डिडक्शन सी किससे रिलेटेड है, डिडक्शन डी किससे रिलेटेड है, ए टी ई किससे रिलेटेड है। सो ये आप लोगों को ज़रूर पता होना चाहिए क्योंकि आपके मैच द फॉलोइंग की फॉर्म में भी आ सकते हैं, उनकी मैक्सिमम लिमिट किस किस को किसको मिलती है, कौन सी deduction, individual, H U F, ये बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं और आपसे जनरली डिडक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा भी जाता है। So this is very important. अब हमसे पूछा है अगर interest on loan taken for higher education, तो इसके रिगार्डिंग हमें डिडक्शन कौन से सेक्शन के अंडर मिलती है, तो वो मिलती है एटी ई के अंदर। आप लोगों को याद रखना है, जैसा कि आपको पता है ई से रिलेट कर सकते हो एजुकेशन, ठीक है। लेकिन एक चीज़ ध्यान देने वाली है, यहाँ पे प्रिंसिपल अमाउंट के लिए आपको डिडक्शन नहीं मिलता है, आपको डिडक्शन मिलता है इंटरेस्ट, इंटरेस्ट के लिए मिलता है। ओके, जो आपने अपनी हायर एजुकेशन के लिए लोन लिया है उस पर जो आप इंटरेस्ट पे करने वाले हैं उस पर आप लोगों को डिडक्शन मिलता है, ना कि प्रिंसिपल अमाउंट पे। और हर एक डिडक्शन की बहुत सारी कंडीशंस भी होती हैं, वो आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। वो हम डिस्कस भी करेंगे अपने टॉपिक सेक्शन में, बट आप लोगों को ये भी पता होना चाहिए कौन सा डिडक्शन किसके लिए है। नेक्स्ट है which one of the following is a correct equation. आपको बताना है करेक्ट इक्वेशन कौन सा है। एज यू ऑल नो आपके अकाउंटिंग में प्लस माइनस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इस चीज़ की, ठीक है। आपको हर एक चीज़ का बेसिक से बेसिक और एडवांस लेवल दोनों आपके क्लियर होने चाहिए। अब आपको यहाँ ओपनिंग कैपिटल के फॉर्मूला से पूछा हुआ है, तो ओपनिंग कैपिटल होती है जो हमारी स्टार्टिंग की कैपिटल, और हमने इस पे क्लोजिंग कैपिटल से ओपनिंग कैपिटल पे पहुंचना है, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट है इस क्वेश्चन का। तो हम अब आपको पता है ओपनिंग कैपिटल से क्लोजिंग कैपिटल पे कैसे जाते हैं कि अगर कोई कैपिटल इंट्रोड्यूस किया है एडिशनल तो उसको ऐड करते हैं, ड्राइंग किया तो माइनस करेंगे, प्रॉफिट किया है तो ऐड करेंगे। अगर अब उल्टा हो जाएगा, अगर हमने क्लोजिंग से ओपनिंग पे जाना है, यानी कि जो हमारे एट द एंड है कैपिटल उससे ओपनिंग पे जाना है, तो उल्टा हो जाएगा। उसमें क्या होएगा, ड्राइंग्स को ऐड बैक कर दोगे, एडिशनल कैपिटल को माइनस कर दोगे, प्रॉफिट्स को भी माइनस कर दोगे, जो कि आपके थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है। देखिए थर्ड ऑप्शन में आप लोग क्लोजिंग कैपिटल, ड्राइंग वैसे हम माइनस करते हैं बट यहाँ क्लोजिंग कैपिटल है ना तो उसमें ऐड करेंगे, एडिशनल कैपिटल माइनस और प्रॉफिट माइनस, ठीक है। सेकंड और थर्ड में कंफ्यूज नहीं होना। सेकंड में देखिए आपका माइनस कर रखा है लॉस को, हम जबकि माइनस करेंगे प्रॉफिट को क्योंकि हम क्लोजिंग से ओपनिंग पर जा रहे हैं। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा।
नेक्स्ट है question EPRG framework in international business refers to. As you all know full forms are very very important. International business में एक EPRG framework होता है, उसका फुल फॉर्म आपको पूछा गया है। सो इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि EPRG का क्या फुल फॉर्म है। नेक्स्ट है question, sequence the following activities in the process of standard costing. Standard costing की प्रोसेस में क्या-क्या एक्टिविटीज़ आती हैं उनको सीक्वेंस में लगाना है। और आपको जो डिफरेंट प्रोसेसेस हैं कॉमर्स में अलग-अलग यूनिट्स में, तो आपको प्रोसेसेस के अलग से नोट्स बना लीजिए स्टेप्स के, ताकि आप एक ही बारे में सारे रिवाइज कर पाएँ। इस टाइप से अगर आप अलग-अलग चीज़ों के जैसे फार्मूलाज के अलग से नोट्स बनाइए तो आपको बहुत हेल्प मिलती है रिवीजन में प्रॉपर, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट भी होते हैं आप लोगों के लिए। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में देखो आपको स्टेप बाय स्टेप करना है। तो सबसे पहला स्टेप क्या आएगा कि हमें स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, अ, जो है एस्टैब्लिश करनी पड़ेगी कि स्टैंडर्ड कॉस्ट क्या होगी, ठीक है, मतलब what the cost should be, कितनी होनी चाहिए। उसके बाद आप क्या करेंगे, एक्चुअल कॉस्ट का मेजरमेंट करेंगे। जब मेजरमेंट कर दिया है तब आप कंपैरिजन करेंगे एक्चुअल एंड स्टैंडर्ड कॉस्ट का। अब फिर उसमें वेरिएंसेस आएंगे तो उनको आइडेंटिफाई करेंगे और उनके कॉजेस को भी। और लास्ट में क्या होगा, disposing the variances to cost and profit centre. So A B E C and D जो है हमारा करेक्ट बनेगा, ठीक है। तो आपने प्रोसेसेस के जितने भी आपको पता है, आपने ज़रूर जैसे जैसे क्वेश्चंस के थ्रू पता चलेगा, आपके सेल्फ स्टडी नोट्स हैं तो आपने उनको ज़रूर से ज़रूर ऐसा करना है। Okay, A B E C and D. Next है question, which of the following are related to vouching of sales. देखिए आपको पता है ऑडिटिंग की अगर हम बात करें सिंपल, तो वाउचिंग जो है एक बैकबोन है ऑडिटिंग की। ऑडिटिंग में हमने ट्रू एंड फेयर व्यू को चेक करना होता है, ठीक है। तो वाउचिंग, वाउचिंग क्या होता है, जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंसेस होते हैं, डिफरेंट इनवॉइसेस होते हैं, उनके बेसिस पे हम ट्रांजैक्शंस को क्रॉस चेक करते हैं, ऐसा ही होता है ना। सो वाउचिंग ऑफ सेल्स से रिलेटेड कौन से होंगे, इसमें आप कॉमन सेंस अप्लाई कीजिए। डिस्पैच ऑफ गुड्स बिल्कुल होगा क्योंकि सेल्स से रिलेटेड है, सेल्स बुक भी होगी। और डायरेक्ट नोट्स जैसी कोई भी हमारी टर्म नहीं होती है ना, डेबिट क्रेडिट नोट तो होता है। अब यहाँ क्रेडिट नोट, क्रेडिट नोट तो तब होगा ना जब रिटर्न होगा, आपको पता ही होगा या आपको पता होना चाहिए, बेसिक चीज़ जब प्लस वन में ही सिखाई जाती हैं। तो ये तो है आपका क्या होगा, रिटर्न से रिलेटेड है क्रेडिट नोट। ओके, सो यहाँ पे तो वाचिंग ऑफ सेल्स की बात हो रही है, तो ए एंड बी जो है वो हमारा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर आएगा, दैट विल बी 3। ओके, तो ये क्वेश्चंस थे जो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए हैं डिटेल में। और इससे पहले के जो लेक्चर्स हैं, जिन लोगों ने जो भी लेक्चर मिस किया आपको ज़रूर देखने चाहिए, आपकी नॉलेज बहुत बूस्टअप होगी। और जितने ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे ना उतना ही आप लोगों के लिए बेटर होता है। आपको पता चलता है कि हमने क्वेश्चंस को कैसे अटैम्प्ट करना है, और ये बहुत ज़रूरी होता है आप लोगों के लिए। ओके, और अगर अभी तक आप लोगों ने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then you can subscribe और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो ताकि आपको जो है मेरे अपकमिंग वीडियोस की टाइमली नोटिफिकेशन मिल सके। मोर ओवर आप टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है। और जो यूनिट वाइज मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है, यूनिट वाइज डिस्कशन स्टार्ट हो गया है डिटेल में, ठीक है, Legal Aspects of Business और Business Management at HRM के टॉपिक्स का, तो आपने वो भी ज़रूर देखने हैं। ओके।